हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करते हैं आप सब लोग अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग होने वाला है। आप में से बहुत सारे ITI surveyor, diploma BTech civil engineers ने इस इंस्ट्रूमेंट को, Total Station को अपने कॉलेजेस की लैब में जरूर देखा होगा और जो वर्किंग इंजीनियर्स हैं उन्होंने अपनी कंस्ट्रक्शन साइट के ऊपर इस इंस्ट्रूमेंट को देखा होगा। जब आप इस इंस्ट्रूमेंट को जो यूज़ करने के लिए जाते हैं तो आपको ये कह के मना कर दिया जाता है कि आपके पास इसकी ट्रेनिंग नहीं है, आपको इसको चलाने का एक्सपीरियंस नहीं है। बट एक्चुअल बात होती है दोस्तों इसकी कॉस्ट, क्योंकि ये बहुत कॉस्टली इंस्ट्रूमेंट है और एक नौ सिक्के के हाथ में, अनट्रेंड इंजीनियर के हाथ में इसको देना डेंजरस हो सकता है, क्योंकि इस इंस्ट्रूमेंट की अगर आप थोड़ी सी भी केयर नहीं करते हैं तो इसकी एक्यूरेसी बिगड़ सकती है, क्योंकि इसकी एक्यूरेसी माने तो point zero zero one second तक की होती है, जो कि बहुत ही प्रिसाइज और एक्यूरेट होती है कंस्ट्रक्शन वर्क के लिए। आज का वीडियो हम ऑन डिमांड बना रहे हैं। बहुत सारे व्यूवर्स ने हमसे डिमांड किया था कि सर हमें Total Station के जो वेरियस फंक्शंस होते हैं उनके बारे में बताया जाए। तो आज हम आपको बताने वाले हैं कि बिल्डिंग में, रोड में, ब्रिज में, हाईवे में, मेट्रो में, टनल में आप कौन-कौन से फंक्शंस को यूज़ करते हो। दोस्तों आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना और मिस तो बिल्कुल भी मत करना। गाइज आप जानते हैं कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में अगर आपको फास्ट ग्रो करना है तो आपके पास कुछ बेसिक स्किल्स होनी चाहिए। उन्हीं में से स्किल्स हैं सर्वे के स्किल्स। सर्वे में भी ऑटो लेवल और Total Station की स्किल्स अगर आप रखते हैं तो आप कंस्ट्रक्शन साइट के ऊपर वेरियस पोजीशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि सबसे पहले आती है Surveying के लिए, सर्वे पोजीशन के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं, Total Station ऑपरेटर के लिए अप्लाई कर सकते हैं। साइट एग्जीक्यूशन में आप आराम से काम कर सकते हैं, क्योंकि आपको क्या करना होता है, ड्राइंग्स को रीड आउट करके जो है दोस्तों साइट पे लेआउट कराना होता है। तो आपकी कैरियर की स्टार्टिंग बहुत ईजिली हो जाती है और धीरे-धीरे टाइम के साथ में आपकी सैलरी भी अच्छे तरीके से जो बढ़ती है। अगर आप इस इंस्ट्रूमेंट की नॉलेज रखते हैं, Total Station की नॉलेज रखते हैं, तो आप बहुत अच्छा अर्न कर सकते हैं। कह सकते हैं कि दो से तीन साल का जो Total Station ऑपरेटर होता है वो पचास से साठ हज़ार रुपये आराम से जो है कमा लेता है। तो अगर आप भी कैरियर बनाना चाहते हैं तो आज का वीडियो बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। तो दोस्तों ये है हमारा Total Station और Total Station के ऊपर जो है दोस्तों सबसे पहले इसके पार्ट्स के बारे में बात कर लेते हैं। थोड़ा सा कैमरा को क्लोज ले आते हैं और उसके बाद बात करते हैं आपके साथ में। तो गाइज ये Total Station जो है हमारा, इसमें कुछ इंपॉर्टेंट पार्ट्स होते हैं, उनके बारे में पहले बात कर लेते हैं कि ये पार्ट्स क्या-क्या होते हैं और आपको कैसे इनको यूज़ करना चाहिए। क्योंकि अगर आप पहली बार Total Station को जो है दोस्तों ऑपरेट कर रहे हैं और अगर किसी ने आपको दे भी दिया और आपने उसको मिसयूज़ किया, मतलब अननोन तरीके से उसको छू रहे हैं, टच कर रहे हैं, तो वो डैमेज हो सकता है। तो आपको सबसे पहले तो कुछ बेसिक जो है, जो हमारे पार्ट्स होते हैं उनके बारे में नॉलेज होनी चाहिए। गाइस ये है सबसे पहले इसकी बैटरी, ठीक है दोस्तों, ये बैटरी है जो कि हमने डिटैच कर रखी है अभी इंस्ट्रूमेंट से। उसके बाद बात करते हैं दोस्तों, ये इसका हैंडल होता है और जो इसके ऊपर आप देख पा रहे हैं ये, ये है इसका एलिडेड, टारगेट भी कहा जाता है इसको, टारगेट भी कहते हैं। ये टारगेट जो है दोस्तों हमारे को, जैसे आपने ऑटो लेवल पे देखा होगा तो ऑटो लेवल पे हमारा क्या होता है दोस्तों कि जब हम ऑटो लेवल को किसी भी स्टाफ के ऊपर, अपने स्टाफ के ऊपर फिक्स करते हैं तो हम लोग एलिडेड से उसको टारगेट करते हैं, है ना। तो वैसे ही Total Station में जब हम किसी ऑब्जेक्ट को टारगेट करते हैं, हिट करते हैं, तो इस एलिडेड से देखा जाता है, ठीक है। तो सेम वर्क करता है ये भी। आप जो है इंस्ट्रूमेंट को इसकी हेल्प से जो है अपने जो ऑब्जेक्ट है उसके ऊपर टारगेट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों ये हमारा टेलीस्कोप है। टेलीस्कोप में ये हमारा टेलीस्कोप का ये हमारा ये कह सकते हैं इसका जो है लेंस है और इसके बैक साइड में आप देखेंगे तो ये है हमारा इसका टेलीस्कोप का फोकसिंग स्क्रू, ये आई पीस इसका है, ठीक है गाइज। और उसके बाद जो है दोस्तों इसके नीचे की तरफ चलते हैं तो इंपॉर्टेंट पार्ट्स में सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट्स ये है हमारा, इसको हम लोग कहते हैं वर्टिकल लॉक। ये है हमारा वर्टिकल लॉक जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या फंक्शन है इसका बाद में बताते हैं आपको। और ये है हॉरिजॉन्टल लॉक, ठीक है दोस्तों। और ये है इसकी डिस्प्ले और ये है इसके कीपैड्स, ठीक है, डिस्प्ले और कीपैड। ये इसमें अगर आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर, यहाँ पर होता है इसका सेंटरिंग बबल, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर थोड़ा सा क्लोज ले लाने की कोशिश करते हैं बट ये टिल्ट नहीं हो पाएगा। यहाँ पर इसका सेंटरिंग बबल होता है, ठीक। और उसके बाद जो है यहाँ पर लेवलिंग बबल होता है नीचे। ये इसकी बेस प्लेट है, ये इसकी बेस प्लेट है यहाँ पर, ठीक है। और ये इसके फुट स्क्रूज हैं। तो गाइज ये इसके इंपॉर्टेंट जो है पार्ट्स हैं इंस्ट्रूमेंट के, जिनको कि हम लोग यूज करते हैं कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के अंदर, हमारे Total Station के अंदर, ठीक। अब ये जो मैंने आपको बताया था ये वर्टिकल लॉक क्या करता है, देखिए दोस्तों अभी आप देख पा रहे होंगे हमारा जो टेलीस्कोप है ना ये बिल्कुल इजीली मूव कर रहा है, ठीक। बट जब हम अपने टारगेट को किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर फोकस करते हैं और तो हमें क्या होता है दोस्तों, ये बहुत सेंसिटिव होता है, इंस्ट्रूमेंट ही बहुत सेंसिटिव है। अगर आप इसके पास में चल रहे हैं ना तो ये आपकी मोशंस को भी जो है ना ऑब्जर्व करता है, उससे भी ये डिस्टर्ब होता है। तो ये डिस्टर्बेंस से बचाने के लिए हम क्या करते हैं दोस्तों, ये हॉरिजॉन्टल लॉक है, इसको हम लॉक कर देते हैं। जैसे ही आप इसको लॉक करेंगे ना तो इसका ये मोशन है, अपर पार्ट जो है ये मूव नहीं करेगा। अब आप देख पा रहे होंगे मैं इसको कोशिश कर रहा हूँ इसको मूव करने की, बट ये मूव नहीं हो पा रहा है। देखिए दोस्तों मैं इसको मूव कर रहा हूँ, मूव नहीं हो रहा है। क्यों? क्योंकि हमने ये वर्टिकल लॉक कस दिया है। और वैसे ही हमारा हॉरिजॉन्टल आप देख पा रहे होंगे ये हॉरिजॉन्टली जो है हमारा इंस्ट्रूमेंट मूव कर रहा है। तो जैसे ही हम इस हॉरिजॉन्टल लॉक को लगाएंगे तो हमारा हॉरिजॉन्टल जो मूवमेंट है वो रुक जाएगी। तो अभी अब मेरा इंस्ट्रूमेंट जो है मूवमेंट नहीं कर रहा है। बट याद रखिए दोस्तों, आपको जब एक बार आप लॉक कर देते हो तो आपको इसको डिस्टर्ब नहीं करना है। अगर आपने थोड़ा सा भी जोर लगाया और ये लॉक टूटे तो इस लॉक को रिपेयर की खर्चा जो है दोस्तों पचास से साठ हजार रुपये ईजिली आ जाती है, ठीक है। तो ये बहुत ही जो है इंपॉर्टेंट जो है आपको इंस्ट्रक्शन मैं बता रहा हूँ, या कह सकते हैं ये आपको मालूम होनी चाहिए, नॉलेज आपको होनी चाहिए कि हॉरिजॉन्टल लॉक करने के बाद और वर्टिकल लॉक करने के बाद जो है दोस्तों आपको इंस्ट्रूमेंट को बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं करना है। एक बार आपने किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर फोकस कर दिया उसके बाद जो है आपको इसको बिल्कुल भी नहीं छेड़ना है। अब चलते हैं दोस्तों और बात करते हैं इसके फंक्शंस के बारे में। तो इसकी हम लोग सबसे पहले क्या करते हैं, बैटरी यहाँ पर टाइट कर देते हैं, हमने बैटरी को लगा दी है। और उसके बाद जो है दोस्तों यहाँ पर जो है आपको क्लोज ले आते हैं इंस्ट्रूमेंट के।
सो गाइज, ये हमारा जो इंस्ट्रूमेंट है, इस इंस्ट्रूमेंट के ऊपर आप देख पा रहे होंगे, अभी हम इसको सबसे पहले तो ऑन कर देते हैं, ठीक है, इसको ऑन कर देते हैं इंस्ट्रूमेंट को। तो जैसे ही हम लोग इंस्ट्रूमेंट को ऑन करते हैं, यहाँ पर बटन होता है रेड कलर का, ये देख पा रहे होंगे आप। इस इंस्ट्रूमेंट के जो है, जैसे हम उसको ऑन करते हैं तो हमारी ये डिस्प्ले जो है ऑन हो जाती है। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे इंस्ट्रूमेंट के ऊपर ये डिस्प्ले है, ठीक है। तो डिस्प्ले में सबसे पहले आपको क्या दिखता है दोस्तों, यहाँ पर आप देख पाएँ कि ये हमारा जो है फर्स्ट स्क्रीन है, पेज वन इसको हम लोग कहते हैं, और यहाँ पर एक बटन है स्केप का। जैसे आप स्केप के बटन को दबाते हैं आपके सामने इस तरह का डिस्प्ले आ जाता है, ठीक। ये डिस्प्ले जब आता है तो आपको यहाँ पर एक मेन्यू का ऑप्शन दिखता है, आप देख पाएंगे यहाँ पर आपको मेन्यू का ऑप्शन दिख रहा है। जैसे ही मेन्यू के ऑप्शन को आप क्लिक करते हैं, मेन्यू के ऑप्शन को क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर दिखते हैं बहुत सारे फंक्शंस। अब ये फंक्शन क्या है, इसको थोड़ा सा हम लोग बैकलाइट को ऑन कर देते हैं एक बारी। तो गाइस ये आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर जो है ये बैकलाइट हमने ऑन कर दिया, जिसकी वजह से आप यहाँ पर इसको इजीली पढ़ पा रहे होंगे। यहाँ पर आप, आप देखिए कौन कौन से फंक्शन आपको देखने के लिए मिलते हैं इंस्ट्रूमेंट के ऊपर। <clears throat> देखिए <clears throat> कोऑर्डिनेट, अब क्या होता है दोस्तों, ये जो फंक्शंस है ना ये अलग-अलग नाम से होते हैं। अगर आप दूसरे किसी जो इंस्ट्रूमेंट है उस कंपनी का लेंगे तो वहां पर हो सकता है ये मेथड जो है किसी और नाम से रिफ्लेक्ट हो रहे हो, बट काम करने का तरीका और इनको यूज़ करने का तरीका एक ही होता है। आप कैसे भी यूज़, मतलब उस फंक्शन को अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो मेथड वही रहता है, तरीका वही रहता है। जैसे अगर हम बात करें मोबाइल फ़ोन की, तो मोबाइल फ़ोन आप एप्पल का ले लीजिए या आईओएस का एंड्रॉयड ले लीजिए या किसी दूसरी कंपनी का ले लीजिए, किसी सैमसंग का ले लीजिए, बट जब आप ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ कर रहे हैं या फंक्शन यूज़ कर रहे हैं तो आप उसी तरीके से ही यूज़ करते हैं। वैसे ही इस, इस total station के साथ में होता है। आप अगर आप कोऑर्डिनेट की बात करेंगे तो कोऑर्डिनेट जो फंक्शन है आप इसको देख पा रहे हैं, स्टेक आउट है, एरिया कैसे मेजर किया जाता है, ऑफसेट क्या होता है, एमएलएम क्या होता है, आरईएम क्या होता है, रिसेक्शन क्या होता है, पॉइंट प्रोजेक्शन क्या होता है, लाइन स्टेक आउट क्या होता है, ट्रैवर्सिंग आपने जरूर पढ़ा होगा अपने कॉलेजेस के दौरान, इनवर्स क्या होता है, पोलराइजेशन, पोलराइज क्या होता है, repeat measurement, arc stake out, road calculation, coordinate, ये जो फंक्शंस हैं दोस्तों, ये फंक्शन एक मशीन्स में आपको देखने के लिए मिलते हैं। अब इनके बारे में हम लोग डिटेल में बात कर लेते हैं, बट उससे पहले मैं आपसे बात करूंगा दोस्तों कि जो हमारे जो आ, कह सकते हैं ना कि हमारे जो ये होते हैं, हमारे जो फंक्शंस होते हैं वो फंक्शन, अब ये आपको मैंने फंक्शन बताए, अब इन फंक्शन में से कौन-कौन से फंक्शन को हम लोग यूज़ करते हैं, कहाँ-कहाँ पे यूज़ करते हैं, वो डिस्कस कर लेते हैं। सो गाइज पहले बात करते हैं हमारे, थोड़ा सा इसको जूम आउट कर देते हैं पहले आपसे।
सो गाइज अभी हम मैंने आपको आपको दिखाया बहुत सारे इसके फंक्शंस, को कौन कौन से फंक्शन जो हैं दोस्तों हम लोग यूज़ करते हैं और जब मशीन के अंदर होते हैं। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं कि इन फंक्शंस में से कौन सा फंक्शन जो है हम लोग ज़्यादातर मैक्सिमम यूज़ करते हैं। सो गाइज यहाँ पर जो है हमारे सबसे ज़्यादा फंक्शन जो यूज़ होता है हमारा कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के अंदर, उसमें से जो है दोस्तों यहाँ पर हम लोग सबसे पहले हम लोग कोऑर्डिनेट का यूज़ करते हैं। सबसे पहले जो है हम लोगों का होता है दोस्तों कोऑर्डिनेट। कोऑर्डिनेट का यूज़ हम लोग क्यों करते हैं? कोऑर्डिनेट का हम लोग यूज़ करते हैं दोस्तों हमारे मशीन्स को कहते हैं सेटअप करने के लिए। जैसे हम लोग कभी जब आप ऑटो लेवल पे काम करते हो तो back side forward side method use करते हो, उसी तरीके से हम लोग जब भी कोई भी स्टेशन पॉइंट पे हम लोग स्टेशन पे जब मशीन को रखते हैं तो हम लोग कोऑर्डिनेट का यूज़ करते हैं। जैसे आप कोऑर्डिनेट का यूज़ करते हो तो वहाँ पर जो है एंटर की आपको प्रेस करना होता है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर जो है हम लोग एंटर की प्रेस करते हैं और उसके बाद आता है ओसीसी ओरिएंटेशन। ओरिएंटेशन मतलब बैक साइड करना, मशीन को फिर आप बैक साइड करते हो, तो ये इसका मेन फंक्शन है। बैक साइड कैसे करते हैं वो हम कई बार बता चुके हैं हमारे प्रीवियस वीडियोस के अंदर, आप वहाँ से जाके सीख सकते हैं कि हम लोग मशीन को बैक साइड कैसे करते हैं, ओसीसी ओरिएंटेशन का यूज़ कैसे कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, उसके बाद सेकंड जो हमारा जो मेथड होता है, इंपॉर्टेंट मेथड की बात कर रहे हैं, वो है स्टेक आउट। स्टेक आउट हम लोग यूज़ करते हैं दोस्तों, हम लोग यूज़ करते हैं हमारे जब हम लेआउट करते हैं, बिल्डिंग का लेआउट करते हैं, वहाँ पर जो है हम लोग इसको यूज़ करते हैं स्टेक आउट मेथड को। उसके बाद आता है दोस्तों हमारा MLM method, missing line measurement method. Missing line measurement method का मतलब क्या है दोस्तों, मान लीजिए आपको हॉरिजॉन्टल किसी दो पॉइंट के बीच में जो है डिस्टेंस को क्या करना है, फाइंड आउट करना है, डिस्टेंस को फाइंड आउट करना है किन्हीं दो पॉइंट्स के बीच में हॉरिजॉन्टली, तो उसके लिए आप एमएलएम मेथड का यूज़ करते हैं। अब बात करते हैं, क्योंकि कई बार आपको इंची टेप ले जाना पड़ता है, बट अगर आपके पास इंस्ट्रूमेंट है तो आप आराम से जो है total station की हेल्प से ही एक जगह पे खड़े होकर दो पॉइंट्स के बीच में इजीली जो है डिस्टेंस को फाइंड आउट कर सकते हो, और इवन थर्ड पॉइंट अगर है तो उसका एरिया भी आप कैलकुलेट कर सकते हो एमएलएम की हेल्प से। नेक्स्ट है दोस्तों हमारा REM method, remote elevation method. अब रिमोट एलिवेशन मेथड क्या होता है दोस्तों, अगर आपको वर्टिकली किसी ऑब्जेक्ट की हाइट पता करनी हो, मान लो कोई बिल्डिंग है आपके सामने, बहुत ऊंची बिल्डिंग है और आप जो है उस बिल्डिंग के ऊपर चढ़ के जो है उसकी हाइट मेजरमेंट नहीं कर पा रहे हो, तो आप इंस्ट्रूमेंट को ऐसी जगह पे लगाइए जहां पर सामने से आपको बिल्डिंग जो है ईजिली दिख रही है, तो वहां पर जो है आप इस बिल्डिंग की इंस्ट्रूमेंट की हाइट से ही दूर से खड़े होकर ही आप जो है बिल्डिंग की हाइट को कैलकुलेट कर सकते हैं। तो आरईएम मेथड बहुत इंपॉर्टेंट मेथड है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद रिसेक्शन मेथड आपने सुना होगा। रिसेक्शन मेथड क्या होता है दोस्तों, किन्हीं दो पॉइंट दो पॉइंट मतलब मान लीजिए ये total station मेरा यहाँ पे खड़ा है, मुझे इसके पॉइंट्स पता नहीं है, इसके कोऑर्डिनेट मुझे पता नहीं है, और मेरे पास दो परमानेंट ऑब्जेक्ट हैं जिनके कोऑर्डिनेट हमें पता है, तो उन दो कोऑर्डिनेट की हेल्प से हम इस इंस्ट्रूमेंट जहां पे हमने रखा हुआ है इसके कोऑर्डिनेट को फाइंड आउट करने को कहते हैं रिसेक्शन मेथड। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट है हमारा line stake out method. Line stake out method हम लोग ग्रिड लाइन मेथड भी कहते हैं। ये हम लोग सबसे ज़्यादा यूज़ करते हैं हमारे बिल्डिंग में लेआउट के लिए।
ठीक है तो ट्रेवर्सिंग आपने पढ़ा होगा, ट्रेवर्सिंग जो होते हैं किसी भी जब हम सर्वे करते हैं, सर्वे वर्क में ट्रेवर्सिंग हम लोग यूज़ करते हैं। उसके बाद रिपीट मेजरमेंट्स है, आर्क स्टेक आउट है। आर्क स्टेक आउट क्या होता है दोस्तों, अगर आपको बिल्ड रोड में कर्व देना है, रोड में अगर आप कर्व दे रहे हैं तो वहाँ पर आप जो है इस मेथड का यूज़ करते हैं, आर्क स्टेक आउट मेथड का। ठीक है दोस्तों, उसके बाद है रोड कैलकुलेशन। अगर आपके पास रोड है, कोई आपने बहुत लंबा रोड बनाया है और आप उसका कैलकुलेशन करना चाहते हो तो आप इजीली जो है उसका कैलकुलेशन रोड कैलकुलेशन के अंदर कर सकते हैं। तो गाइज ये कुछ इंपॉर्टेंट मेथड मैंने आपको बताए हैं, उम्मीद करते हैं आपको ये मेथड समझ में आए होंगे। और अगर आप सीखना चाहते हैं ना दोस्तों लैंड सर्वे में ऑटो लेवल और Total Station को, वो भी कंस्ट्रक्शन, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के हिसाब से और बहुत ही कम चार्जेस के अंदर, तो आप Perfect Institute for Civil Engineers की दिल्ली और उत्तराखंड की ब्रांच में इन कोर्सेज को सीख के बन सकते हैं professional land surveyor total station operator, जिसमें कि दोस्तों आपको हम लोग घंटों प्रैक्टिस कराते हैं इन इंस्ट्रूमेंट के ऊपर, ताकि आप जो है अच्छे तरीके से इन इंस्ट्रूमेंट को सीख के जाएं और इंडस्ट्री में जो है as a land survey total station operator जो है अपना काम कर सकें। साथ में आपको सिखाया जाता है कि Total Station का जो डाटा होता है, इस इंस्ट्रूमेंट का डाटा, उसको हम लोग ऑटो कैड के अंदर कैसे जो है इंपोर्ट करते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये सब चीज़ें आपको सिखाई जाती हैं। इस कोर्स की फीस सात हज़ार आठ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये हम लोगों ने रखी है। बट अगर आप Perfect Institute for Civil Engineers की दिल्ली ब्रांच से करते हैं, अगर आप फ्रेशर हैं ना दोस्तों, आपने जो है 2023 में अपना डिप्लोमा बीटेक या आईटीआई कंप्लीट किया है, तो आपको मात्र पे करना होता है पाँच हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। ठीक है दोस्तों, इस कोर्स के लिए। और अगर आपने उससे पहले अपना डिप्लोमा बीटेक या आईटीआई कंप्लीट की हुई है, आप वर्किंग हैं, तो आपको पे करना होता है six thousand nine hundred ninety nine rupees. तो गाइज अगर आप इस इंस्ट्रूमेंट को सीखना चाहते हो तो आज ही कॉन्टैक्ट कीजिए स्क्रीन पे दिए नंबर पे eight double four seven nine three six zero और प्रोफेशनल तरीके से इस इंस्ट्रूमेंट को चलाना सीखिए Perfect Institute for Civil Engineers की ऑफलाइन प्रैक्टिकल क्लासेस के अंदर। तो दोस्तों मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।